जैसे किसना निलम के किचन में आपका स्वागत है प्रें नव रातरी आने पाली है और अस्टमी नावेंबी तो माता पुचिन के लिए पसाथ बनता है हलवा मालपुवा तो आज हम ऐसा मालपुवा बनाएंगे जैसा उजगरात में बनाते हलवाई डिशम मालपुवा बनाएंगे मुलाहिम और बणाया और बड़े-बड़े मालपुवा और सोप्ट और टेस्ट बिल्कुल हलवा जिससा अघ्व ने तियार होएगा आपका मालपुवा। इस तरीके से बनाना फ्रेंच आपके माल पॉआ भी होज़ ज़्यादा हलवा इस्टाइल बनके तियार होगा टेस्टी तो चलो बनाते हैं आटे के माल पॉआ बनाने के लिए हामने ये एकटोरी आटे लिए है अ मैं अताएंगे और हम छी निअवार डाल देग्यार है तो हमने आदाप ठोड चीनि ले एकटोरी आटे लिए हो तो आधा इरैक अ कहयारी चीनियगu डाल सुख सिस्टाइल देंगे चलाते रहेंगे चीनी मेल्ट हो जाएगी यह देखिए हमारे चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और इसे गरम पाने निदालना थंदा पाने में मेल्ट करना है अब डालेंगे हमें इसमें आटा थोड़ driving डालके अच्छे से मिला लेंगे कि यह देखिए हमने टालेंटों अच्छे से मिला लिया है और यह देखिए कि अब डालेंगेमें इसमें तिलेची दरदीरी सी कुट्य हो फो कि आपके पास तो आप जरू से डालना इसमें बहुत अच्छा तेज़ दाता है मालपुए में इसे हम पास मिनट के लिए रेष्ट के लिए रख देंगे तो यह हमने फ्राइपें लिया है और इसमें हमने देशी घी डाल दिया है गेस चालू करतेंगे गी को अच्छा से मेल्ट होने देंगे अब देशी घी के बदली आप तेल भी ले सकते हो आपके पास जैसा घी हो वह ले सकते हैं देसे घी में बनाऊगे तो और भी अच्छा टेष्टी बनेगा है यह बनेगा तो आप जैसा पसंद करते हैं उसमें बना सकते हैं यह देखें पास मिनिट होगी है और हमारे बेटर अच्छे से फूल गया है और हमें इस तरगे का रखना है तो गाडा रखना न पतला रखना इस तरीके का चीए और आप छोटे मालपुवा बनाते हो तो कड़्ची ले सकते मैं इसमें डालकर बना रही हूं इसमें डालूंगी इसका बेटर और बाद में में इसी से मालपुवा का बेटर डालूंगी तो यह देखें हमारे की अच्छे से मेल्ट हो चु के बेटर तो मैंने इसमें डाल लिया है बेटर और में बड़ा वाला मालकवा बना रही हूं तो ज्यादा डालने वाली हूं कि इस तरीके से हमें बेटर डालना है और इसे हम इसे फिला लेंगे अब को जितना बड़ा चीए उतना पेटर डाल सकते हैं अब हमें इसको एक साइड से शिखने देंगे फिर इसे हम पलट देंगे इसे एक साइड से शिख चुका है अब इसे हम पलट देंगे इस तरीके से लेंगे ये थोड़ा नारा में अभी अब इससे हम पलट देंगे अच्छे से शिख चुका है एक साइड से तब इससे पलट देंगे असन तरीका है और बिल्कुर हलवाई जैसा बनेगा मुलाइम और ये बड़े-बड़े माल पुए ये देखिए हमने उलट पलट कर हमें चार से पास मिनिट लग गए इसे शेकने में और हमारे माल पुए अच्छे से शिख चुका है ये देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया इसके अंदर जो भी घी है इस्ट्रा उसके हम निकाल लेंगे सूरी इसको दबा-दबा के इसके गी निकाल लेंगे इस्ट्रा ये देखिए हमने ये निकाल लिये हैं अब मैं बाप पिसे डाल रहे हूं कि आप उसी तरीके से डालना है इस तरीके से डालते जाएंगे आप आपको इतना बड़ा ती है अपना बड़ाब देख सकते हैं हुआ है ये देखिए हमारे एक साइड से सिक्सिका है पूआ अब इसे भी हम बापिस से पलट देगे इस तरीके से पलट देएंगे बिल्कल भी दिकत नहीं आती है उसे अलवट पलट कर इससे अच्छे से सिक्ने देंगे इसे हम निकाल देंगे यह दिखिए और इसका जितना बिश्टेगी है उसे हम ऐसे दवा-दवा के निकाल देंगे अब इसे यह देखिए हमने सारे मालपुआ बना ले हैं तो कितने सोप्ट है बिल्कुल हलवाई जैसे पता ही नहीं सकते ना घर में बनाया है बिल्कुल हलवाई जैसा टेस्ट इस तरीके से बनाओ गे तो आप तो इसे लीजिए हमारे आटे के मालपुआ हलवा इस्टाइब और कितने सोप्ट मूं में जाते घुल जाए इतना सोप्ट बनके तियार हुए तो फिर नव रात्री आने वाली है और अस्टमी नवें भी इन पे तो मालपुआ यह परसाथ बनते हैं लेकिन इस तरह किसे बनाओगे आप भी मालपुआ तो बिल्कुल हलवा इस्टाइल बनके तियार हुए जो भी मालपुआ खाएंगे वो बता ही नहीं पाएंगे यह आपने घर में बनाया यह फिर हलवा इने बनाया है ही तो हलवा ही बनाते हैं जग्राता में बनते हैं इस तरगे मालापुआ घर जार सनुति है तो उससाइई सोब्च वंख बेसाईए बनके चीज़ना हाँ म्हां हर एक्की ब眑ं हुद मेसाइब दुद्धे अपो यस्थ हैम दू लाइक करना, सेर करना, सिस्ट्काइब करना, मिलते एक नई वीडियो के साथ, बाई बाई